जय हिंद सभी को। आज हम लोग यहाँ BA Set के क्लास के पार्ट टू के बारे में जानेंगे। इससे पहले मैंने BA Set का पार्ट वन आप सभी के लिए यूट्यूब पर डाला था, जो कि मेरा SK fire and safety channel है। तो सभी इसको शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। इससे जो मेरे नेक्स्ट वीडियो आएंगे वो आप, आप देख सकते हो उसमें। तो दोस्तों, आज जो हम जानेंगे वो है testing of BA Set, inspection and operational. तो BA Set को जो है कभी भी हम ड्यूटी पे चढ़ते हैं तो तीन प्रकार के टेस्ट होते हैं। एक होता है विजुअल टेस्टिंग, जिसमें हम नॉर्मली कितना प्रेशर है ये भी चेक करते हैं, तो इसको बोलते हैं विजुअल एंड प्रेशर चेक। दूसरा होता है high and low pressure check, और जो तीसरा होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट Pre-entry test, क्योंकि कभी भी हमको BA Set से कोई काम निकालना है या काम लेना है या किसी काम करने से पहले हमें कहीं एंट्री करने जाना है तो उसे Pre-entry test कहते हैं। तो आइए हम जानते हैं सबसे पहले विजुअल एंड प्रेशर चेक क्या होता है। देखिए, इससे पहले मैंने BA Set के बारे में आप लोगों को उसका parts, cylinder, respiratory system, back plate and face mask के बारे में सब कुछ बता दिया था। आज हम लोग जानेंगे कि ड्यूटी पे माउंट होने से पहले या ड्यूटी पे चढ़ने पे हम क्या-क्या चेक करते हैं BA Set के अंदर, कि हम जो आठ घंटे ड्यूटी करते हैं उस दौरान BA Set से जब हम काम लें तो हम धोखा ना खाएं। तो इसके लिए सबसे पहला होता है विजुअल एंड प्रेशर चेक। इसमें हम क्या करते हैं कि हमसे पहले जिसने चेकलिस्ट में चेक किया हुआ है उसका हम प्रेशर चेक करते हैं कि भाई ठीक है, उसने जो प्रेशर लिखा है वो सही है कि नहीं। फिर हम फेस मास्क चेक, चेक करते हैं, फेस मास्क के स्ट्रैप्स चेक करते हैं और वाइजर्स चेक करते हैं। वाइजर जो है ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, उस पर कोई चीज़ ऐसी ना लगी हो या स्क्रैच ना आया हो जिससे हम देखने में हमें दिक्कत महसूस हो। और जो, अ, स्ट्रैप्स का कंडीशंस है वो कहीं टूट फूट ना हो, क्योंकि बाद में हमें टाइट करने में दिक्कत आती है। फिर हम सिलेंडर का वाल्व को ओपन करेंगे, उसका प्रेशर चेक करेंगे और प्रेशर को नोट डाउन करेंगे। फिर कोई अदर डिफेक्ट्स हो तो वो देखेंगे। दूसरा टेस्ट आता है हमारा high and low pressure test. अब इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि विजुअल एंड प्रेशर चेक हमको एवरी शिफ्ट यानी कि A shift, B shift, C shift में ड्यूटी पे माउंट होने पे हमको चेक करना है। ये अपने fire पर्सनल चेक करेंगे जो ड्यूटी पे है। पर इस जो हाई एंड लो प्रेशर को कौन चेक करेगा, ये सेफ्टी डिपार्टमेंट या जो रिस्पॉन्सिबल पर्सन है वो चेक करेंगे, और ये डेली एक बार चेक होता है। इसमें हम क्या चेक करते हैं, इसमें अगर मोटा-मोटी तौर पे बोलें तो इसका प्रेशर गेज, वार्निंग विसिल और डिमांड रेगुलेटर का चेक होता है। प्रेशर गेज चेक करने के लिए हम वाल्व को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद प्रेशर गेज में कितना बार प्रेशर दिखा रहा है ये तो हमें पता चल गया, लेकिन इसके बाद फिर हम इसे बंद करते हैं। बंद करने के बाद इसकी वार्निंग विसिल चेक होगी। कब? जब 50 बार पे निडल पहुंच जाएगा तो साउंड क्लियर सुनाई देना चाहिए, तो वो इस टेस्ट में पास होता है। दूसरा कि प्रेशर गेज से जो निडल बंद करने के बाद जो प्रेशर गेज की निडल है वो एक मिनट में 10 बार से नीचे नहीं जाना चाहिए। अगर एक मिनट में 10 बार से नीचे या तेज़ी से नीचे जा रहा है, मतलब कहीं पे फेस मास्क लीक है या कहीं पे high pressure tube, sorry low pressure tube leak है। तीसरा होता है डिमांड रेगुलेटर। डिमांड रेगुलेटर भी कैसे चेक होता है कि हम उसे ओपन करने के बाद अपने फेस पे पहनते हैं, पहनने के बाद वापस नॉब को बंद कर देते हैं। बंद करने के बाद हमें जो है सफोकेशन होना चाहिए। कहने का मतलब हमारा जो डिमांड रेगुलेटर है वो सही काम कर रहा है। ठीक है, ये हो गया आपका high and low pressure check. तीसरा और जो सबसे अहम है वो है Pre-entry test. फ्रेंड्स, तीसरा है Pre-entry test. देखिए, BA Set का Pre-entry test इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि जब हम कहीं एंटर करते हैं, किसी खतरनाक जगह पर जाने का हम तैयार होते हैं, तो उससे पहले हम Pre-entry test करते हैं। Pre-entry test में क्या होता है, देखिए जैसा कि मैंने लिखा हुआ है, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। BA Set को पहले मेन वाल्व को ओपन करेंगे, ओपन करके प्रॉपरली उसको वियर करेंगे, उसको पहनेंगे। पहनने के बाद क्या होता है, उसके हम प्रेशर गेज को देखेंगे, क्योंकि हमने वाल्व ओपन किया है तो प्रेशर गेज जो है वो क्या दिखाएगा आपको, मिनिमम 80% उसमें प्रेशर होनी चाहिए। अगर 300 बार का रिफिलिंग चार्ज है तो मिनिमम 240 बार उसमें प्रेशर होना चाहिए। 240 बार से अगर नीचे है देन ये यूज़ करने के लिए सही नहीं है, ये आपको रिस्क दे सकता है। थर्ड में क्या है, सिलेंडर वाल्व को क्लोज करें और डीप ब्रेथ लें। सिलेंडर वाल्व को वापस क्लोज कर दें और डीप ब्रेथ लें। पहले हमने खोला था, खोल के अब इसे क्लोज करेंगे, क्लोज करने के बाद डीप ब्रेथ लेंगे तो आपका जो निडल है वो क्या होना चाहिए, 50 बार पे जाना चाहिए, 50 बार पे जाना चाहिए, जिससे कि 50 बार पे जाते ही वार्निंग विसिल बजनी चाहिए। जैसे डीप ब्रेथ कैसे, ऐसे, तो पूरा आपका जो एयर अंदर गया, जो आपका Lung capacity है, मैं बीच में एक बात कहना चाहूँगा, इसके बारे में बताऊँगा कि Tidal Air क्या होता है, Supplementary Air क्या होता है, Complementary air क्या होता है, Lung capacity क्या होता है, Vital capacity क्या होता है, इसके बाद में आपको बताऊंगा। तो जो हमारी लंग की कैपेसिटी है उतना हमने डीप ब्रेथ लिया तो हमारा जो निडल है प्रेशर गेज का वो 50 बार से नीचे जाना चाहिए, जिससे कि वार्निंग विसिल बचे। ओके, देन क्या करना चाहिए कि हमें फेस मास्क की टाइटनेस को चेक करना चाहिए। कैसे टाइटनेस चेक होगी, क्योंकि आपने बंद किया, ऑफ किया वाल्व को, वाल्व को ऑफ करते ही आपका एयर सप्लाई तो कम हो गया, और वार्निंग विसिल बज गई क्योंकि नीडल नीचे जा रहा है। तो जब नीडल पूरा जीरो पे चला गया मतलब अब एयर नहीं है, तो आपका सफोकेशन होगा, फेस मास्क के अंदर सफोकेशन होगा, आप सांस नहीं ले पाओगे। तो समझ जाना कि आपका फेस मास्क बिल्कुल ओके है और आप इसे यूज़ कर सकते हो। देन नेक्स्ट, आपको सभी पता पड़ गया warning whistle, pressure gauge, face mask सब कुछ ओके है, तो आप वाल्व को फाइनली ओपन कीजिए, सिलेंडर वाल्व को, और काम करने के लिए एंटर हो जाइए। कहीं भी आपको टनल में जाना है या कन्फाइंड स्पेस में जाना है या रेस्क्यू वर्क्स में जाना है या जो टॉक्सिक गैसेस में एंटर करना है तो आप यूज़ कर सकते हैं। भाई BA Set का पूरा पार्ट्स सब कुछ क्या है, उसे कैसे चेक करते हैं। और एक चीज़ और बता दूं, जो Pre-entry test होता है वो बाय यूज़र होता है। जैसे कि हमने जो पहला टेस्ट किया था, क्या था वो विजुअल टेस्ट, वो हम एवरी शिफ्ट में करते हैं। दूसरा टेस्ट जो high and low pressure test जो होता है वो रिस्पॉन्सिबल पर्सन या सेफ्टी डिपार्टमेंट के द्वारा होता है। तीसरा जो भी यूज़र है जो BA Set को यूज़ कर रहा है, Pre-entry test वो करता है। अभी आइए हम लोग बात करते हैं Working ड्यूरेशन की। हमने BA Set पहन लिया, पर हम कितना देर हमें काम करना है, हमारा BA Set जो है वो कितने देर काम करने के लिए बना है, इसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले Working ड्यूरेशन होता क्या है। Working ड्यूरेशन का एक नॉर्मल फॉर्मूला मैं आपको बताऊं, P into C by N into forty, okay. तो इसमें क्या होता है कि हमें सिलेंडर की कैपेसिटी हमें पता होना चाहिए, वाटर कैपेसिटी हमें पता होना चाहिए, एयर कैपेसिटी पता होना चाहिए। ये चीज़ें जब हम जान जाएंगे तो देखिए क्या होता है दोस्तों, ये एक सिलेंडर है, ठीक है, ये एक सिलेंडर है। अभी सिलेंडर का क्या है कि एयर कैपेसिटी, वाटर कैपेसिटी, अगर ये हमें दोनों पता है तो हम सारी चीज़ों का कैलकुलेशन कर सकते हैं। अभी BA Set जो सिलेंडर्स आते हैं उनकी वाटर कैपेसिटी दो तरह की आती है, सिक्स लीटर एंड नाइन लीटर, और रिफिलिंग प्रेशर होता है दो सौ बार या तीन सौ बार। अब यहाँ मैं आपको समझाऊंगा। मान लीजिए अगर सिलेंडर का वाटर कैपेसिटी नाइन लीटर है, नाइन लीटर वाटर कैपेसिटी है, तो इसकी एयर कैपेसिटी कितनी होगी? तो एयर कैपेसिटी फाइंड आउट करने के लिए डिपेंड करता है कि ये कितने बार पे रिफिलिंग किया गया है। मान लीजिए इसको रिफिल कैपेसिटी रिफिल कैपेसिटी 300 बार, 300 बार में हम इसे रिफिल करते हैं तो 9 लीटर का वाटर कैपेसिटी सिलेंडर है और 3 बार में रिफिल करते हैं तो कितना आएगा ये, 9 इंटू 300 इक्वल टू 2700 लीटर, 2700 लीटर। क्या है इसकी एयर कैपेसिटी फाइंड आउट हुई है। क्या है ये, एयर कैपेसिटी। एयर कैपेसिटी कितने हो गई, 2700 लीटर। लेकिन अगर वाटर कैपेसिटी 6 लीटर है और रिफिलिंग प्रेशर 300 बार है तो क्या होगा, 6 इंटू 300, 1800 लीटर, 1800 लीटर इसकी एयर कैपेसिटी हो गई। तो अब आप समझ गए होंगे वाटर कैपेसिटी कैसे फाइंड आउट करते हैं और एयर कैपेसिटी कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो अभी मान लीजिए एक सिलेंडर है, उसमें 160 बार प्रेशर है, ठीक है। देखिए मैं एक कैलकुलेशन देता हूँ। 1800 लीटर एयर कैपेसिटी, 160 बार उसमें प्रेशर है, लेकिन हम उसको कितने में रिफिलिंग करते हैं, उसको हम कैपेसिटी हो गई 600 लीटर, यानी कि हम उसको 200 बार पे रिफिल करते हैं। मान लीजिए 200 बार, ठीक है, 200 बार नेट प्रेशर चार्जिंग, उसे हम 200 बार पे उसका नेट चार्जिंग प्रेशर है। तो अभी हमें निकालना है कि भाई हम वर्किंग ड्यूरेशन क्या आएगा, कितने मिनट हम इसको काम कर सकते हैं। सिंपल सा फॉर्मूला है, P into C by N into forty. तो यहाँ इसका हम वैल्यू पुट करेंगे। देखिए प्रेजेंट प्रेशर अपना 160 है, ठीक, एयर कैपेसिटी कितनी है 1800 लीटर डिवाइडेड बाई एन मतलब नेट चार्जिंग, नेट चार्जिंग कितनी है 200 बार इंटू 40। अभी देखिए 40 हमने क्यों लिया है, क्योंकि हम जब एक मिनट में सांस लेते हैं 16 बार, तो मान, ये मान के चलते हैं कि 2.5 लीटर हम हवा को सांस के द्वारा अंदर लेते हैं, तो इस प्रकार से हम 40 लीटर एक मिनट में लेते हैं, कंज्यूम करते हैं, ठीक है। तो इसको देखिए अभी हम इसका कैलकुलेशन करेंगे। जीरो जीरो कट गया, ये जीरो ये जीरो कट गया, फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, कितना हुआ नाइन फोर जा 36 minute. 36 minute, 36 minute क्या हुआ इसका Working ड्यूरेशन, Working ड्यूरेशन। लेकिन Working ड्यूरेशन ये 36 मिनट हुआ, मतलब कि हम, हमारे पास एक सिलेंडर है जिसमें 200 बार में नेट चार्जिंग प्रेशर है, लेकिन 200 बार है नहीं, उसमें 160 बार प्रेशर गेज में शो कर रहा है। तो 160 बार प्रेशर गेज में शो कर रहा है, तो हम काम करने के लिए हमें कितना 36 मिनट का समय मिलेगा। ये तो हो गया Working ड्यूरेशन। लेकिन फुल Working ड्यूरेशन अगर कोई पूछे कि फुल Working ड्यूरेशन कितना होगा, तो माइनस टेन। क्या होता है, ये Working ड्यूरेशन हुआ। अभी full Working duration, full Working duration कितना होगा, equal to 36 minus ten equal to 26 minute. यानी कि हम किसी भी खतरनाक जगह पे अगर काम करेंगे तो 26 मिनट काम करके हमारा वार्निंग विसिल बच जाएगा। 10 मिनट जो समय बचेगा हमें वहाँ से निकलने के लिए होता है कि अब हमें वापस वहाँ से सेफ जगह पे आ जाना चाहिए। तो ये सिलेंडर कितना देर हमें काम करेगा, 26 मिनट हम इसके द्वारा काम करते हैं। ये था इसका Working ड्यूरेशन। ठीक है, आइए अभी हम बात करते हैं एयर कैपेसिटी की, various types of air capacity, उसके बारे में हम बात करेंगे। BA Set के सारे parts, capacity, cylinder, face mask सब कुछ हमने जान लिया, Working ड्यूरेशन भी जान लिया, उसके testing and operational procedures and inspection के बारे में भी जान लिया। अभी हम थोड़ी सी बात करेंगे कि जो एयर हम अपने लंग्स में लेते हैं उस लंग्स की क्या कैपेसिटी होती है और डिफरेंट कैपेसिटी के हिसाब से हम उसको किस नाम से जानते हैं। देखिए, सबसे पहले यहाँ पे आता है Tidal Air. Tidal Air में क्या होता है कि हम जो सांस लेते हैं नॉर्मल रेस्ट पोजीशन में, वो हम हाफ लीटर लिया हमने, जैसे बिल्कुल नॉर्मल, आपको महसूस ही नहीं होगा सामने वाला का फेफड़ा अप डाउन भी हो रहा है, तो उस कंडीशन में हाफ लीटर हम लेते हैं जिसे Tidal Air बोलते हैं। नेक्स्ट आता है Complementary air. Complementary air क्या होता है कि थोड़ी सी हम डीप ब्रेथ लेते हैं तो हम उस हाफ लीटर के अलावा डेढ़ लीटर और ले लेते हैं, डेढ़ लीटर, तो डेढ़ लीटर जो है वो हो गया आपका Complementary air. And Supplementary air क्या होता है कि सांस हमने जो लिया वो तो हो गया Complementary air डेढ़ लीटर, लेकिन फिर उसे यूज़ करने के बाद उतना ही हम छोड़ते हैं, डेढ़ ही लीटर छोड़ते हैं, तो वो हो गया Complementary air. और Residual air क्या होता है कि जो भी वर्किंग प्रोसेस होता है हमारे लंग्स के अंदर, तो हम जो छोड़ते हैं और लेते हैं इसके अलावा भी फेफड़े के अंदर डेढ़ लीटर एयर बराबर रहता है, जो कि कुछ देर रहने के बाद फिर निकलता है, तो उसे हम कहते हैं Residual air. अभी देखिए लंग्स की Vital capacity, लंग्स की Vital capacity की क्या होती है, आपका Tidal Air T A, complementary air C A, supplementary air S A, इन तीनों को मिलाकर जो हमारी कैपेसिटी है एयर लेने की, that is called vital capacity of lungs, यानी कि साढ़े तीन लीटर। और नेक्स्ट होता है Lung capacity. Lung capacity क्या होता है? Vital capacity साढ़े तीन लीटर और जो Residual air था डेढ़ लीटर, उन दोनों को मिला के पाँच लीटर हमारे लंग्स की पूरी कैपेसिटी होती है। सांस लेना, छोड़ना और लंग्स के अंदर जो एयर रहता है, ये टोटल पाँच लीटर में ये सारी क्रियाएं होती है, सारे फंक्शन फाइव लीटर में होते हैं। हम लोगों ने लगभग BA Set का एट्टी परसेंट बातों को जान चुके हैं, उसे कंप्लीट कर चुके हैं। लंग्स के फंक्शंस के बारे में भी जान चुके हैं कि एयर्स जो हमारे लंग्स के अंदर जाता है किन किन नामों से जाना जाता है। नेक्स्ट आते हैं हम काम करने के दौरान हमारी कुछ प्रोसीजर्स होते हैं, कुछ पोजीशंस होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं। देखिए, एक तो होता है Intrapped procedure, एक होता है Intrapped position. तो जैसा कि आप इंट्रैप के नाम से जानते हैं कि काम करते वक्त हम अंदर तो चले गए, बाहर आने का अब कोई रास्ता नहीं है, अंदर हम ट्रैप हो चुके हैं, फंस चुके हैं। तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, Intrapped procedure को अपनाएंगे। Intrapped प्रोसीजर्स क्या होते हैं कि हम BA Set को, वाल्व को खोलेंगे, बंद करेंगे, फिर सांस लेंगे, फिर खोलेंगे, बंद करेंगे, सांस लेंगे। तो खोल के सांस लेना फिर बंद कर देना तो हमारे एयर कंजप्शन को बढ़ाता है कि हम ज़्यादा देर तक उस एयर को हम इनहेल कर सकते हैं। और Intrapped position क्या होता है कि उस प्रोसीजर को अपनाते वक्त हमें घुटनों के बल या ज़मीन पे बैठ जाना चाहिए शांति से, भाग दौड़ नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हमें उतना ही एयर में हमें अपना रेस्क्यू वर्क कंप्लीट करना है। या तब तक जब तक हम ट्रैप हैं, फंसे हुए हैं, जब तक हमारे पास कोई दूसरा हमें हेल्प ना करने आ जाए, हमें यहाँ से बाहर ना निकाल के ले जाए, तब तक हम उसी एयर से लंबे समय तक सांस ले सकें। तो उस पोजीशन को हम कहते हैं Intrapped position. अभी हम लोग जानेंगे कि जब हम कहीं फंस जाते हैं, BA Set से रेस्क्यू वर्क करते समय कहीं फंस गए, तो उस समय हमारे पास और क्या साधन होते हैं जिससे कि हमारे साथी जो बाहर हैं, जो सेफ जगह पे हैं, उन्हें ये पता चले कि हम अंदर ट्रैप्ड हो चुके हैं और वो हमें रेस्क्यू करने के लिए आएँ या किसी को बचाव के लिए भेज सकें। तो वो होता है हमारे पास DSU, distress signal unit. और बाहर जो कंट्रोल करता है, क्योंकि BA Set में, अ, को रेस्क्यू वर्क करने से पहले हमारे पास एक बाको कंट्रोलिंग, अ, टीम होती है, पूरी बैको टीम होती है, और उसे मैं आपको बताऊंगा उसके बारे में ज़रा सा। तो पहले हम लोग जानते हैं dsu क्या होता है। जब हम BA Set को किसी रेस्क्यू पर्पज़ के लिए यूज़ में लेते हैं तो हमारे पास एक पर्सनल इक्विपमेंट भी होता है जो कि हमारी स्वयं की सेफ्टी के लिए होता है कि काम करते वक्त अगर हम ट्रैप हो गए तो हमें कैसे हम दूसरों को आवाज़ देंगे? बाहर तक तो आवाज़ जा नहीं पाएगी हमारी, कितनी भी चिल्ला लें, मलबे के अंदर फंस गए, कहीं बिल्डिंग, कोलैप्स बिल्डिंग में फंस गए। तो इसके लिए हमारे पास एक इक्विपमेंट होता है dsu, जिसको बोलते हैं distress signal unit. अभी distress signal unit जो होता है उसकी लंबाई 3.8 इंच और चौड़ाई लगभग 2.3 इंच की होती है, जैसा कि आप लोग फोटो में देख रहे हैं। ये इमेज मैंने डाला हुआ है distress signal unit का। अभी इसके बारे में थोड़ा सा जानकारी लेते हैं, चीज़ क्या होती है। देखिए, ये distress signal unit continue five hours तक वर्क कर सकती है। इसका वेट जो होता है वो 210 ग्राम होता है और विदाउट बैटरी, अगर हम बैटरी निकाल दें तो उसका वेट होता है 175 ग्राम। आफ्टर 20 सेकेंड अगर मान लीजिए मैं किसी वजह से चुपचाप बैठ गया या गिर गया या बेहोश हो गया, मेरे बॉडी में कोई मूवमेंट नहीं है, तो मेरा तो BA Set का एयर भी निकल जाएगा और बाहर लोगों को पता भी नहीं चलेगा कि मैं ट्रैप हो चुका हूँ और लाइफ मेरी ख़त्म। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि अगर मेरी बॉडी 20 सेकंड तक मूवमेंट नहीं करेगी तो ये अपने आप रिंग करना चालू हो जाएगा, अपने आप इसकी साउंड जो है शुरू हो जाएगी। लेकिन इसकी साउंड के इंटेंसिटी क्या है? इसकी साउंड की इंटेंसिटी है 9 डेसिबल। देखिए कितना हाई इंटेंसिटी है। तो ये आपको मिनिमम एक से दो किलोमीटर तक इसकी साउंड चली जाएगी, इतनी हाई इसकी साउंड इंटेंसिटी है। और साउंड की फ्रीक्वेंसी है 2.6 टू 3 किलो हर्ज, ठीक है ना, 2.6 टू 3 किलो हर्ज। अब ये किलो हर्ज क्या होता है, ये आपको मैं एक चैप्टर पढ़ाऊंगा रेडियो एंड वेवलेंथ्स के लिए, तो उसमें आपको मैं क्लियर बताऊंगा किलो हर्ज क्या होता है, मेगा हर्ज क्या होता है, हर्ज क्या होता है। चलिए अभी तो हम dsu के बारे में बात करते हैं, वो तो बाद का बात है। तो ये जो है, अगर बैटरी लो हो जाता है, किसी कारण से बैटरी लो है, तो 5 सेकेंड्स के इंटरवल में ये बीप की साउंड करेगा, बीपिंग करेगा 5 सेकेंड के इंटरवल में। और इसका बैटरी जो है नॉन चार्जेबल होता है, means use and throw. Battery एक बार ख़त्म हो गया तो आप उसे फेंक कर फिर नया बैटरी हमें लगाना है। तो ये था हमारा dsu जो कि हम अपने साथ रखते हैं और सेल्फ रेस्क्यू के लिए, ये मान लीजिए सेल्फ रेस्क्यू के लिए काम में आता है, जैसा मैंने आपको बताया। तो अभी ये dsu वगैरह को हम कंट्रोल कैसे करते हैं?